हेलो फ्रेंड्स, वέλकम तू पाइथन सिरीज, आज हम लोग बात करने वाले हैं डेकाटाइप के बारे में, जिसमें हम लोग समझेंगे कि पाइथन में डेकाटाइप क्या होते हैं, और यह कितने टाइप के होते हैं, Every value in python has a data type जो भी value हम python में किसी variable या constant में पास करते हैं उन हर value की कोई नो कोई type होती है जैसे मालीजे मैंने कोई value single code, double code या triple code में पास की है तो वो value हमारी string type की कहलाती है अगर हमने कोई value decimal number में पास की है तो वो value हमारी float type की कहलाएगी अगर हमने कोई value whole number में pass की है तो वो value हमारी numeric type की कहलाएगी अगर कोई value हमने true या false में pass की है तो वो value हमारी boolean type की कहलाएगी अगर हमने कोई value list, triple, set या dictionary की form में pass की है तो वो value हमारी collection type की कहलाएगी Since everything is an object in python programming data types are actually classes and variables are instance of these classes Python में जो data types होते हैं वो आपकी classes होती है और जो variables होते हैं वो आपके उन classes के object होते है मतलब कहने का यह है कि जैसा कि मैंने आपको बताया था Python में कि जो भी value हम किसी variable में pass करते हैं तो वो value एक तरह की object होती है और उसका reference हम किसी variable में pass कर रहे होते हैं तो हर value की कोई ना कोई type होगा तो जैसा कि यहां पर बोला गया है कि data type आपकी classes होती है और जो variable होते हैं वो उस class के object होते हैं तो हमको variable से ही पता सल जाता है कि जो उसमें value store है वो किस type की है तो next video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम पता करेंगे कि कोई variable किस type का है इसके लिए python ने हमको कुछ functions provide की है जिनका यूज़ करके आप यह पता लगा सकते हो कि कोई variable आपका किस type का है किस type की value उसमें hold करके रखी है next हम देखेंगे there are various data types in python python में ऐसे कौन-कौन से data types है जिनका यूज़ करके आप अपनी value को किसे variable एक constant में assign कर सकते हो तो देखें नीचे यहां पर दिखा रहा है python number python strings python list python tuple python set और python dictionary यह इतने तरह की data types python के अंदर मौज़ूद है जिनका यूज़ करके आप अपनी value को किसी variable या किसी constant में assign कर सकते हो तो friends आज आज आप लोग ने समझा कि python में data types क्या होते हैं यह कितने types के होते हैं नेस्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे हम पता करेंगे कि किसी variable का data type क्या है उसमें किस तरह की value store है तो friends अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आगी हो तो please मेरी इस वीडियो के like and share ज़रूर करें